मेरे प्यारे देश वास्यों कहिए कैसे हैं आप मैं स्मित्रा सिंग आज आप लोग के साथ की एक ने टॉपिक लेके प्रेजेंट हुई हूँ कि कांफर्ड जोन से कैसे बाहर है कहने का मतलब है कि जो आरामदाई जिन्दी हम जी रहे हैं उससे कैसे बाहर है जैसे एक जोग इंसान को मिल जाता है तो चाहता है कि उसी जोग में हम हमेशा रहें और हमारा जो रेगुलर रूटिंग है रेगुलर वर्क है वही होता रहे लेकिन इससे दोस्तों आगे नहीं बढ़ा जा सकता है अगर आप कुछ बढ़ा करना चाहते हैं तो आप इस comfort zone से बाहर आएं और खुद का मेहनस से आपके अंदर जो talent है अपना वर्क सुरू करें अपना नया काम या नया बिजनल सुरू करें जिसमें आप 100% दे तो आप 100% देंगे तो उसका 100% जो भी benefit होगा वो आपके खाते में आएगा लेकिन अगर हम काम करते हैं comfort zone में हम रखते हैं हमें कोई रिक्स जोपने उठाने के जोब अपनी पड़की जोब के लिए एक बार प्रहाई के लिए job में विया बस हो गया लेकिन उससे हम लोग ज़्यादा आगे बढ़ने सकते हैं अपना कोई बड़ा काम या नाम नहीं कर सकते हैं या बहुत बड़ा आदमी नहीं बन सकते हैं उसके लिए हम लोग को क्या चाहिए कि हम अपने comfort zone से बाहर में के लिए खास करमें यह बार प्राइबर सेक्टर वालों के लिए बोल रही हैं भले उनके पास कोई degree ना हो, कोई qualification ना हो पर उन्होंने अपना काम स्टार्ट करकर के fail हो कि उन्होंने failure बन के इतना कुछ सीख लिया है कि आज वो सफल है और एक अच्छे सफल बिजनेसमेन के में एक बड़े मुकाम पर है और उनके पास वो सब कुछ है जो एक इंसान चाहता है तो उन एक्जाम्पलों को अंदेखा नहीं कहजाता है इसलिए मेरे पैरे देश्वासियों आप लोगों को गौर्मेंट से जो सिकायत करते हैं अगर आप एजुकेटेड हैं और नहीं वे एजुकेटेड हैं तो आपकी अबिलिटी के नुसार कोई भी सोरोजगार हो फुटूर जोग हो या कोई ब्रिधत जिहत जोग हो आप उसमें अपना ध्याना खर्षित करें बैंक से लोन भी ले लोन भी बहुत आसानी से नहीं फिर भी फोड़ी सी मिस्तकत करने से मिलनी जाती है या कुछ जमा पर नोकरी भी करें कुछ दिन उसके बाद कुछ नोकरी करके पैसे जमा करके भी अपना बिजनेस स्टार्ट कीजें अगर आपको बर आद्मी बनना है या बरा काम करना है Self-Dependent होना है Financially Free होना है तो दोस्तो मेरे देशवासियों आपको अपना काम सुरू करना ही होगा एक छोटा से छोटा ब्योसा या बरा से ब्योवर ब्योसा है बादर्बेपारी भी बादर्गी करलाता चोटा बार्दर्गी करते हैं अगर बत्ती बनाने के काम स्टार्ट करते हैं या घर Noodles Cookie ?' या या कपरे की तुफान स्टार्ट करते हैं या lockdown में यह सब पोसिवल नहीं है तीस तीतिमें तो आप लो ऊंलाइन वर्क सेदातों है और कुल या उनलाइक काम है तो उसमें आप आगे परिए यसे युट् Warum में हिजीद अपना İş TW कमनेघर आपकर स 나타शान की और ये नहीं कहातर है तो आप बोलती हैं जो अपना मॉंडने कि और गया सकती हैं और इसे में बोलने की बिरने कि यूप ने बन सकती हैं प्राइ करने में कोई भी दिक्कत नहीं है, खोसित करने वालों कि कभी हार नहीं होती, अगर हार भो भी जाती है, तो फिर से खोसित करें, अगर आपको लगता है आप में अबिलिटी है, तो आप आगे बढ़ें, तो हम comfort zone को छोड़ेंगे, उस चीज़ से बाहर निकलेंगे, तब ही हम अपनी जन्दी के बारे में सोच सकते हैं, कि हम में क्या अच्छा लगता रहा, किस चीज़ में मेरी ability है, मैं क्या कर सकती हूँ, I can, I will, do, मैं क्या करूंगी, मैं क्या कर सकती हूँ, तो ये सारी सोचे, positive thinking आपके अंदर कवाएंगे, जब आप comfort zone से बाहर निकलेंगे, तो comfort zone अभी जो आप लोगों को बहुत को अगर नोकी से निकाला गया है, तो आप निरास नहों समझे, ये आपके लिए golden opportunity है, कि आप सूच सकते हैं कि लाइफ में हम बरा क्या करें, आप लोगों को भी सूचने समझने का time मिला है, और इस time को आप अपना कुछ नया काम सुरू करने के भी दिमार planning, future planning कर सकते हैं, बहुत कुछ कर सकते हैं, ये तब ही possible है जवाब उपने comfort zone से बाहार निकले, comfort zone से बाहार निकलने के लिए मैं आप लोगों को एक चांपर तोट पर स्टोडी में सुना देती हूं, ये डॉगी था, वो एक पट्री पे रहता था, पट्री में कील रगी हुईती रहता था, मतलब वहां हमेशा बैठा रहता था, और साथ वहां उसे खाना मिलता हो, लेकिन कुछ लोगों ने बुचा, ये यहां क्यों बैठता है, जब कीसे इसने कील चुपती है, तकलीफ होती तो इस दूसरा आप आदमीं बोला कि, क्योंकि ये प्रोबलम प्रोबलम भो जाता है, तो इस चीज से हम लोगों को आगे आना चीज, तो इसके लिए हम लोग क्या करना चाहिए कि हम लोग क्या करते cricket कि तीन वक्तरप खाना मिल जाथा कपरे मिल जाते हैं रहनेeverальные को मकान मिल जाते हैं रोटी कपरा मकान तो हम उसके अपरण जो में चले जाते हैं कि यह लाइख देदे बहुत अच्छा होंगे कि मैं कहना क्या चाह रही हूं मैं कहना चाह रही हूं कि आप इसी के गुनाम होते हूं अपनी मर्जी से जी नहीं सकते अपनी मर्जी से पुछ कर नहीं सकते और आपको आपके काम के जितना पैसा मिलना चाहिए उतना पैसा तो कहीं मिले गई है क्यों क्योंकि कोई भी पर से में अच्छा employee मिल जाए और मिल भी जाता है क्यों सिक्षित बरोजगारी इतनी ही कि मिल भी जाता है इसलिए मैं कह रही हूं सबको प्रेडित कर रही हूं मेरे comfort zone को छोड़ कर आप लोग अपना business अपना काम अपना धंदा स्टार्ट कीजिए चाहंचू भी छोड़ा से चोड़ा काम हो अपनी कोचिन थो दिए टूशित पराइए बच्चों को या सिलाई कीजिए कराई कीजिए या जो भी वर्क में आप master हूं उसमें इस्पेसिलिट हूं उसमें वह आप काम कीजिए अगर आप पढ़ी लिखी हैं तो मैं आप लोगों को बताती हूं हिंदी वक्ता कीजिए बहुत दिमांड है मार्केट में क्यूंकि बहुत कोई हिंदी सही से बोल भी नहीं पाते हैं तो अगर आप हिंदी भी अच्छा होती हैं तो तब भी आप आपका वाइस उसकी बहुत कीमत है तो अपने तैलेंट क अपने कीमत को आप बहशानिये और उसे आप प्रेजेंट कीजिये तो इस तरह से आप कंफर्जों से बाहर निकले और लाइफ में आगे बढ़ी कहने को तो बहुत कुछ है मैं तो तीम-चार घंटे तक मतलब इस टॉपिक को बात कर सकती हूँ अलाफो करोरो लोग सामने देश देश कहीं भी जाके मैं इस पीश देश रखती हूँ मेरे अंदर इतना सेल्फ कांफिडेंट है और मैं इतना बोलने की तागत रखती हूँ एक्सपिरिंस से मैं बोल रही हूँ कि मैंने भी ठाइब जोट किये धखके खाए है और उसी धक्के को अब इस उमर में मैं सोच रही हूँ क्योंकि मुझे अभी एसास हो रहा है कि क्यों ना अगर मैं अपना बिजनेस की रहती तो आज मैं बहुत बड़ी मुकाम पर होती प्राइबर जोब से मैंने पैसे तो कमा है कंफर जोब में लाइफ तो जी लेकिन मैं बहुत बड़ा नहीं बन पाई तो आप लोगों को मैं अपना प्रशनल एक्सपरिम्स शेयर कर रही हूँ कि अभी भी जाब जाओ अभी भी सोचू लाइफ में क्या करना है और आगे बढ़ो इसका फर्ट जोब से बाहर निकलो अरांदा जिन्दगी से बाहर निकलो और आगे बढ़ो इन्हों ने भी अपना बिजनस किया है वही आगे बढ़ते हैं मोकरी करने वाले कभी आगे निबढ़ा हाँ अराम डायक जनकी चलते हैं जोखेम उनके पास लेह कोई रिक्स नहीं होता बिजनस दूर ने का को दानने का सुनने का नहीं होता लेकिन फिर यह बहुत बिख्शेड का, मैं सिक्षेत माहिलाओं ** को बोले हूँ uni से टेरी करते हैं गशे यह आपकर यह इन्माः कर यह खुद जो टैलेंट उसको उभारे और जो प्राइबट जो कर रही हूं उसमें में काफी परसानिया आपको होती है कि मैं उसमें से खुद नजहल चुकी हूँ कि घार और बाहर कितना सम्हालना पड़ता है इसे तरह किसा करें। इसी के अपने कफिने विचारों को विराम देती हूँ अगर आप लोग को ये वीडियो जाँ लगी हूँ तो लाइक करें, लाइक करें, सेर करें, सब्क्राइब कराएगा मेरे चैनल पर नए हखता ताकि मैं आपको इस तरह का motivational speech या इस तरह का नयानद तरीका नहीं नहीं सोच को आपके साथ share करो, आप लोग अगर मेरे वीडियो को नहीं देख रहे हैं हो सब्सक्राइब जरू करें, ठैंक्स पर वाचिंग जैहिन जैफारग